Hello everyone, nootan's world DMK आप सबों का बहुत बहुत स्वागत। आज मैं आप सबों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेके आई हूँ।
करती है।
चाहे हो आपके घुटनों में दर्द, रीढ़ की हड्डियों में दर्द या फिर आपकी एड़ियों में दर्द, ये सभी दर्द को बहुत ही आसानी से ठीक करेगी। खून की कमी को दूर करती है, दांतों से संबंधित जो भी प्रॉब्लम है उसे ठीक करती है, आपकी सभी तरह की कमजोरियों को दूर करती है फ्रेंड। चाहे वो नपुंसकता की प्रॉब्लम हो, लेडीज़ में प्रॉब्लम हो, जेंट्स में प्रॉब्लम है, किसी में भी प्रॉब्लम हो, उसे ठीक करती है। ये बांझपन को ख़त्म करती है, साथ ही ये आपको जॉन्डिस से बचा के रखती है, पेट से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम को ठीक करती है।
इसके
बहुत सारी बड़ी से बड़ी बीमारियों से, लगभग सत्तर बीमारियों से आपको बचा के रखती है। आपकी इम्यूनिटी को इतना स्ट्रांग कर देगी कि ये आपको कभी भी कोई बीमारी छू भी नहीं सकेगी। तो ये छोटा सा उपाय करके आप बहुत बड़ी से बड़ी बीमारियों से बच सकते हैं फ्रेंड। छोटा सा उपाय आपको बहुत बड़ी से बड़ी बीमारियाँ ठीक करने में बहुत हेल्प करेगी और ये बहुत ही जल्दी और हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव रिजल्ट देती है। और ये आयुर्वेद की बहुत ही पुरानी बुक अष्टांग हृदयम के अनुसार बताई जा रही है, जो श्री राजीव दीक्षित जी ने भी अपने एक व्याख्यान में इसके बारे में बताए हैं। आयुर्वेद में भी इसके बहुत सारे फायदे बताए गए हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा।
ये
छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको बहुत बड़ी से बड़ी बीमारियां ठीक करने का ताकत रखती है फ्रेंड, आपको बहुत हेल्प करने वाली है। तो पाँच से दस मिनट दे करके इस वीडियो में आप हमेशा के लिए स्वस्थ बने रह सकते हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बगल में आने वाले बेल आइकन को जल्दी से क्लिक कर ले ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली, अपने चाहने वालों को, ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। जो सत्तर बीमारियों को ठीक करने का ताकत अकेले ही रखती है वो है चूना।
चूना
को यदि आपने सही मात्रा में सेवन करने का तरीका जान लिया तो ये आपकी करीब सत्तर बीमारियों को ठीक करने का ताकत रखती है। आपकी इम्यूनिटी इतना स्ट्रांग कर देगी कि आपको कभी कोई बीमारियाँ छू भी नहीं सकेगी, आपकी बड़ी से बड़ी बीमारियाँ कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाएगी।
है।
तो आइए जानते हैं इस चूने को कितनी मात्रा में हमें लेनी है और इसे किस किस बीमारियों में कैसे कैसे खाना है, ये सारा इन्फॉर्मेशन मैं इसमें देने वाली हूँ, तो ध्यानपूर्वक देखें फ्रेंड। जहाँ तक चूने के बारे में बात की जाए तो चूना ठंडा होता है। यदि आप खाने में इसका यूज़ करते हैं तो ये पेट के लिए बहुत ठंडा होता है और ये आपकी बहुत बड़ी से बड़ी बीमारियों को ठीक कर देती है। और यदि लगाने की बात आए, यानी कि बाहरी पार्ट में यदि आप इसे लगाते हैं तब ये गर्म होती है। जैसे कि यदि किसी की हड्डी टूट गई है तो उस समय अगर, अगर आप इसे लगाते हैं तब ये गर्म होती है और वो गर्माहट के कारण उसमें फ़ायदा करती है। या फिर हड्डियों में दर्द हो रही है उस जगह आप चूना लगाइए तो उसमें आपको गर्माहट देगी और उस दर्द को वो बहुत जल्दी खींच लेती है। यदि आपको घुटनों या हड्डियों का दर्द है, गठिया का दर्द है, वात रोग से आप परेशान है, स्पॉन्डिलाइटिस की भी प्रॉब्लम है, ये सभी दर्द को बहुत ही आसानी से ठीक करने का काम करती है चूना। इसके साथ ही यदि आपको रीढ़ की हड्डियों में कहीं भी दर्द है, रीढ़ में यदि आपको L one, L two, L three, L four में यदि आपको बीच में गैप आ गई है, उस दर्द को भी ठीक करती है फ्रेंड। इसके लिए आपको एक गिलास पानी में, आपको एक गिलास गर्म पानी में, हल्का गुनगुना रहना चाहिए पानी, हल्का गुनगुना पानी में गेहूं के दाने जितना आपको चूना लेना है और उसे इसमें डाल देना है और इसे मिक्स करके आपको रोज़ सुबह खाली पेट पीना है।
इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि ये जो चूना है ये पान के दुकान में मिलने वाला चूना है और पत्थर वाला चूना ही आपको लेना है।
ऐसा आप रोज़ सुबह खाली पेट कंटिन्यू करिए, आपको बहुत बड़ी से बड़ी बीमारियां ठीक हो जाएगी। इसके साथ ही यदि आपको कहीं हड्डियों में क्रैक हो गई है, हड्डियों को जोड़ने की ताकत रखती है ये चूना। यदि आपको एड़ियों या पंजों में दर्द हो रही है तो ये सभी दर्द को ठीक कर देगी और हड्डियों का दर्द हमेशा के लिए गायब हो जाएगा, हमेशा के लिए हड्डियों का दर्द ठीक हो जाएगा, क्योंकि इसमें कैल्शियम प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। चूना में बहुत ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम होती है।
इसके नियमित सेवन आपको बहुत अच्छी रिजल्ट देने वाली है, चमत्कारी फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं।
इसके साथ ही यदि किसी को भी नपुंसकता की प्रॉब्लम है या फिर माताएं माताओं में इसके शरीर में अंडे नहीं बन रहे हैं या फिर बच्चे होने में तकलीफ़ हो रही है, बस आप चूने के सेवन करते रहें।
हैं।
इसके सेवन से ही वो सभी शारीरिक प्रॉब्लम, सभी तरह की शारीरिक कमजोरियां, चाहे वो लेडीज़ में हो या जेंट्स में हो, वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। बस इसी तरह पानी में डाल के आप उसे हल्का गर्म पानी में आप डाल के चूना को खाएं रोज़ सुबह खाली पेट, हमेशा के लिए ये प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। इसके साथ ही यदि बच्चों में मंद बुद्धि की शिकायत है भी आप इसका सेवन कंटिन्यू एक साल तक करिए, उसकी मंद बुद्धि वाली प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। इसके साथ ही अगर दूसरी इसकी गुण की बात की जाए, यदि बच्चों में लंबाई नहीं बढ़ रही है तो उस लंबाई को बढ़ाने का ताकत रखती है ये चूना। तो बस चूना को इसी तरह से आपको पानी में डाल के रोज़ सुबह गुनगुना पानी में डाल के रोज़ सुबह आप खाली पेट बच्चे को दीजिए। बस गेहूं के दाने जितना आपको उसे चूना को देना है और आप देखेंगे कि कितना इससे फ़ायदा हो रहा है। और यदि आपको पीलिया की शिकायत है, यदि किसी को भी पीलिया की शिकायत है, जॉन्डिस की प्रॉब्लम है, उसे किस तरह खाना है एकदम ध्यानपूर्वक सुनिएगा फ्रेंड। आधा गिलास गन्ने का जूस आप ले लें, उसमें भी बस गेहूं के दाने जितना ही आपको चूना डालना है और उसे सुबह खाली पेट पीना है।
और
ऐसा करने से पीलिया एकदम ख़त्म हो जाएगी, एकदम ठीक हो जाएगी, बार बार पीलिया होना बंद हो जाएगा। इसके साथ ही किसी भी लेडीज़ में यदि पीरियड्स में बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है या फिर बहुत ज़्यादा देरी से आती है या फिर जल्दी आ जाती है, समय पे नहीं आती है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो पीरियड से रिलेटेड, वो सभी तरह की दर्द या फिर सभी तरह की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी इसके सेवन करने से। बस उसे इसी तरह से खाना है, पानी में डाल करके गुनगुना पानी में खाइए या फिर आप इस तरह से खा सकते हैं। आधा कटोरी आप दही ले लीजिए और उसमें गेहूं के दाने जितना चूना आप डाल दीजिए और इसे आप रोज़ सुबह खाली पेट खाइए। ऐसा खान करने से आपकी पीरियड से संबंधित सभी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। यहाँ तक कि जो 50 एबव है, जो भी लेडीज़ 50 साल से ज़्यादा हो गई हैं, जिनका मासिक धर्म बंद हो गया है, उनमें भी बहुत तरह की प्रॉब्लम आती है, हड्डियों से रिलेटेड और भी बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, आती है, कैल्शियम की कमी पाई जाती है। तो ये बस उसे आप इसी तरह का सेवन उसे करवाइए। गेहूं के दाने जितना उसे चूना डाल करके दही में या फिर पानी में आप डाल करके उसे दीजिए। आप देखेंगे वो माताएं हमेशा स्वस्थ रहेगी, कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ज़िंदगी भर निरोग रहेगी।
अगले फ़ायदे की बात की जाए, यदि आपको दांतों में दर्द रहती है या फिर दांतों में ठंडा गर्म पानी लगता है या फिर दांत बहुत ज़्यादा टूटते हैं, बहुत कमज़ोर हो गए हैं,
उसमें भी ये फ़ायदा करती है और यदि दांत में कीड़े बहुत ज़्यादा लगते हैं उसमें भी ये फ़ायदा करती है। बस इसे उसी तरह आप गुनगुना पानी के साथ उसी तरह इसका सेवन करना है। एक गिलास गुनगुना पानी लेना है और उसमें गेहूं के दाने जितना ही आपको इस चूने को डाल देना है और रोज़ सुबह खाली पेट आप पीना है इस पानी को। आप देखेंगे दांतों से संबंधित, हड्डियों से संबंधित, शारीरिक कमजोरी से संबंधित जो भी प्रॉब्लम हो वो ठीक हो जाएगी।
और या फिर फिर
करीब 70 बीमारियों को ये ठीक कर देगी।
और
आप आप इसे जैसे ही खाना स्टार्ट करेंगे फ्रेंड, आपको खुद ब खुद एक सप्ताह के अंदर अंदर बहुत फ़र्क नज़र आने लगेगा। आपको बहुत सारी बीमारियां ठीक होते हुए नज़र आएगी, आप बहुत अच्छा फील करेंगे। आप खुद ही देखेंगे कि इसके कितने सारे फ़ायदे आपको नज़र आने लगे।
ये इतनी सारी
इसके फ़ायदे हैं कि इस छोटे से वीडियो में इसके बारे में शेयर कर पाना ये संभव नहीं है फ्रेंड। आप इसका सेवन करिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है।
अब चलिए जानते हैं कि इसे किन किन लोगों को नहीं खाना चाहिए। फ्रेंड, जिसे भी किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है, मूत्रपिंड में यदि आपको पत्थर की प्रॉब्लम है, कहीं भी पथरी की शिकायत है, तो उन्हें इसका सेवन नहीं करना है, चूना का सेवन बिल्कुल नहीं करना है बस। और उसके अलावा कोई भी इसका सेवन करिए, हंड्रेड परसेंट आपको इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली, अपने चाहने वालों को, ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो को जरूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। Stay safe and stay healthy.